नमस्कार, मैं हूँ मनीषा झा। आस्था के इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महादेव पर बेलपत्र चढ़ाने का क्या महत्व है, आइए जानते हैं आचार्य शास्त्री जी महाराज से। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। महादेव पर बेलपत्र चढ़ाने का क्या महत्व होता है?
नमस्कार। देवाधिदेव महादेव, जगत में ऐसी सबसे सरल पूजा सिर्फ देवाधिदेव महादेव की है, जिन्हें सिर्फ एक पत्र चढ़ाने से अति प्रसन्न किया जा सकता है। इसमें कथा आती है कि एक बार एक भील हिरण के शिकार में जंगल में भ्रमण करता रहा और उसे कोई शिकार नहीं मिला। वह बेलपत्र के वृक्ष पे बैठा बैठा बेलपत्र का एक एक पत्ता तोड़ करके नीचे गिराता रहा। सौभाग्यवश उस वृक्ष के नीचे शिवलिंग स्थापित था प्राचीन काल का। उस पर रात्रिकालीन पूरे रात्रि उसने एक एक बेलपत्र तोड़ता रहा, तोड़ता रहा, तोड़ता चढ़ाता रहा। और लास्ट में जब कुछ समय पूरी रात्रि बीतने के बाद शिवजी प्रसन्न हो गए और शिवजी ने खड़े होकर के उससे पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो? तो जाने अनजाने में भी अगर बिलपत्र देवादिदेव महादेव शिवलिंग पे, चाहे नर्मदेश्वर शिवलिंग हो या पार्थिवेश्वर हो या स्फाटकेश्वर हो, किसी भी शिवलिंग में यदि हम श्रावण मास में या कभी भी बिलपत्र चढ़ाते हैं तो हमें अभय वर प्रदान होता है। और बिलपत्र चढ़ाने से हमारे जीवन की संपूर्ण विघ्न बाधाओं का निवारण होता है एवं महादेव की हम पे और हमारे परिवार के परिवार पर असीम कृपा होती है। संपूर्ण बाधाओं का निवारण होता है एवं बिलपत्र चढ़ाने से, बेल चढ़ाने से शिव जी की अत्यंत प्रसन्नता होती है और शिव जी अति प्रिय बिलपत्र को अपना अंश रूपी वृक्ष मानते हैं।
आचार्य जी, बेलपत्र तोड़ने और उसे महादेव पर चढ़ाने का सही तरीका क्या है?
बिलपत्र तोड़ने का, बिलपत्र में एक डंठल होता है जिसमें गांठ होती है। अगर वह गांठ के साथ हम बिलपत्र देवादिदेव महादेव के शिवलिंग पर चढ़ाते हैं तो शास्त्र में प्रमाण है कि वह वज्र के समान प्रहार करती है। तो बिलपत्र की जो गांठ का डंठल होता है उसको तोड़ के हटा देनी चाहिए और तीन पत्तों का एक बिलपत्र होता है जो शिव जी के शिवलिंग पर ही चढ़ाया जाता है, ना कि मूर्ति पर चढ़ाया जाता है। बिलपत्र शिवलिंग पे अर्पण किया जाता है और तीनों में से कोई भी जगह उसमें छिद्र ना हो, कोई कीड़ा ना लगा हो, साफ हो और खंडित ना हो। इसलिए कि खंडित चढ़ाई हुई वस्तु से हमारे जीवन में बाधाएं उत्पन्न होती हैं और शुद्ध साकार बिलपत्र चढ़ाने से हमारे जीवन में विघ्न बाधाओं का निवारण होता है और आयु बढ़ती है, आरोग्यता का निवारण होता है, आरोग्यता बढ़ती है, सुखद समृद्धि में जीवन व्यतीत होता है एवं घर में सुख शांति का माहौल होता है। यदि हम किसी प्रकार का कीटाणुयुक्त फटा टूटा हुआ बेलपत्र यदि चढ़ाते हैं, उससे हमारे घर में कलह हो सकती है, हमारे घर में नाना प्रकार की बाधाएं हो सकती हैं एवं हमारे शरीर में क्षय रोग प्राप्त हो सकता है। तो इस तरह की बेलपत्र को जब भी आप देवादिदेव महादेव को चढ़ाएं तो बेलपत्र को लें, उसको धुलें। और शास्त्र में प्रमाण है कि रामचंद्र जी ने लिंग थाप विधिवत कर पूजा, शिव समान प्रिय मोह न दूजा।
मिट्टी के शिवलिंग की स्थापना करके रामेश्वरम में शिव जी की आराधना की। तो बिलपत्र को जब आप चढ़ाते हैं तो यदि आपके पास समय है तो बिलपत्र में राम लिख के चढ़ाने से वह बिलपत्र हजार गुना फल प्राप्त कराती है और उस बिलपत्र का विशेष महत्व होता है, जिससे जिस मनोकामना से जो कार्य आप करने जा रहे हैं वह वास्तविक रूप से मनोकामना आपको प्राप्त होगी और धर्म के प्रति आपकी आस्था होगी और परमात्मा का आपके ऊपर शुभाशीर्वाद होगा एवं सुखद जीवन आपका प्राप्त होगा। इस तरीके की बेलपत्र को चढ़ानी चाहिए और बेलपत्र के साथ में आप धतूरा भी चढ़ा सकते हैं, आग का फूल भी चढ़ा सकते हैं, इस बेल का फल भी चढ़ा सकते हैं। इन चीज़ों को चढ़ाने से देवादिदेव महादेव अति प्रसन्न होते हैं। यह कार्य श्रावण मास में विशेष महत्वपूर्ण होता है।
अच्छा आचार्य जी, आपने कहा कि बेलपत्र पर राम लिखकर चढ़ाने से काफ़ी महत्व होता है उस चीज़ का, तो किस चीज़ से लिखना चाहिए उस पर?
जैसे कि आपने पूछा है कि बेलपत्र में राम किस चीज़ से लिख करके चढ़ाना चाहिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। और आप सभी भक्तों को मैं इस चैनल के माध्यम से बता रहा हूँ कि बेलपत्र में मलयागर चंदन का बड़ा महत्व है। मलयागर जो चंदन होता है वह बेल से निकला हुआ चंदन होता है। उसकी लकड़ी होती है जिसको हम पत्थर में घिस करके चंदन निकालते हैं, उसमें थोड़ी सी रोली डालने से उसका स्वरूप लाल चंदन का हो जाता है। और एक किसी बेलपत्र के या बेल की लकड़ी से या किसी भी चीज़ से लकड़ी से उठा करके हम बेलपत्र के तीनों पत्तों में तीन जगह राम राम लिखते हैं। उससे हमारे जीवन में राम राम लिखने से बाधाएं मुक्ति होती है और शिव जी राम लिख के बेलपत्र चढ़ाने से विशेष प्रसन्न होते हैं। जैसे कि रामचंद्र जी ने जब पूजा की समुद्र पार जाने के लिए और युद्ध की तैयारी चल रही थी, तो शिव जी का लिंग थाप पूजन किया, लिंग की स्थापना की और बेलपत्र चढ़ा करके वह विजय प्राप्ति के लिए यह कार्य किया गया था। तो इस तरह की बेलपत्र में राम लिखने से आप किसी भी प्रकार की विघ्न बाधाओं पे विजय प्राप्त कर सकते हैं, शत्रु पे विजय प्राप्त कर सकते हैं और समस्त बाधाओं पर विजय प्राप्त कर सकते हैं।
आचार्य जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। फिलहाल के लिए इतना ही। आस्था से जुड़ी और भी जानकारियों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ। नमस्कार।